नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे हैं दोस्तों आज मैं आपके साथ अपना इवनिंग क्लिनिंग का रूटीन शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ही common है लेकि कुछ चीजे मैंने अपनी life में जब से अपनाई हैं बहुत सारे changes मैंने positive changes देखे हैं और वही सारी चीजे मैं आपके साथ share भी करना चाहती हूँ दोस्तों सबसे पहला जो मैंने चीज अपनाई है वो ये है कि जब हम जहां पर होते हैं चाहे हम room में हैं चाहे हम kitchen में हैं वहाँ पर हमें बस इतना ध्यान रखना है कि जब हम वहां से जाएं तो वहाँ पर कोई गंदगी ना हो कोई चीज खराब ना हो बस इतना सा ध्यान हमें रखना है अगर कोई चीज खराब है तो उसे व्यवस्थित कर दें, गंदी हो रखी है तो उसे साफ करके तब हम महां से निकलें आप देखेगा कि ये काम ना ये इतना ज़्यादा काम करती है ये चीज कि आपका घर एकदम साफ रहने लगता है और आप खुद भी यकीन नहीं कर पाओगे कि आप कैसे अपने घर को साफ कर लेते हैं बस अगी एक ये छोटा सा नियम है कि जब आप जहां से जाएं, वहां से सारी चीजों को व्यवस्थित करके और साफ करके निकलें तो आपका घर हमेशा साफ सुत्रा बना रहेगा दया किसी काम को जलदभाजी में या हड़वड़ी में बिल्कुल नहीं करना पसंद करती हूँ तो मुझे लगता है कि जब जब मुझे समय मिल रहा है तो मैं अपने काम को तसली से करूँ और बहतर तरीके से करूँ तो यहाँ पर मैंने बरतनों को भी दो दिया है किचन में, किचन में सारा काम हो चुका था, डिनर की तयारी भी हो चुकी है, जो बरतन गंदे थे वो भी धुल गए हैं, और अब मेरा किचन तो बिलकुल क्लीन है, अब मैं जाओंगी रूम में, तो रूम की हालत भी बच्चे जैसे पढ़ते रहते हैं, एक्जाम चल रहे हैं, तो कुछ वो भी ऐसी ही रहती है, तो जब मैं किचन की भी क्लीन कर रही हूं तो उसमें भी अपनी टैप वगएरा सब कुछ अच्छे से साफ कर देती हूं, चलिए आपको रूम दिखाती हूं, तो रूम में जब बच्च वगएरा उनकी फैली हूई है, उन्हें ठीक कर रही हूं, क्यूंकि अब जाके बच्चे दूसरे रूम में पढ़ने लगे हैं, महाँ पर एसी उन्होंने चला लिया है, और इस रूम को मैं ठीक कर दूँगी, जिससे कि ये सुबा तक बिलकुल सही रहेगा, कोई इसमें द साफ कर दिया है, तो कुल मिलाकर ये चीज ये रूम हो गया है, बिलकुल साफ सुतरा सा, और इसका जो स्टडी टेबल है, वो भी बच्चों का मैंने अरेंज कर दिया है, ज्यादा बुक्स बच्चे नहीं रखते हैं, खुद ही समझदार हैं, जो पढ़ते हैं, बाकी बु चीज़े तो खराब होंगी ही, और हम उनके उपर बिलकुल भी प्रेशर नहीं डाल सकते हैं, कि तुम खराब क्यों कर रहे हो, क्योंकि कोई भी अगर बैठेगा या कहीं पर कुछ काम कर रहा है, तो चीज़े तो खराब होनी है, हमें अपने बच्चों को फ्री चोड़ना है, पढ़ने के लिए, उनके माइंड को डेवलप करने के लिए, उन पर हमें किसी भी तरह का प्रेशर नहीं डालना चाहिए, मेरा परसनल ये मानना है, इस बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या चीज़े बच्चों को हम सिखा सकते हैं, वो सारी चीज़े मुझे बताईए है, और उसको मैं दुबारा से यहां पर बैडशीट को सही से लगा दूगी, तो ये नियम तो मेरा हर रोस का है, कि मैं अगर रूम में जा रही हूँ, रूम में मुझे कुछ भी गड़वर लग रही है, तो उसको मैं साफ कर देती हूँ, सही कर देती हूँ, और जिससे की वो फिर साफ ही रहता है, हमेशा कोई दिक्कत नहीं होती है, तो यहां पर इस तरीके से मैंने बैडशीट को अच्छे से सही कर दिया है, बिचा दिया है, और मैं जब अपने काम को करती हूँ, तो मैं यह नहीं देखती हूँ, कि हाँ यह मौर्निंग है या इवनिंग है, कुशन वगेरा पिलो लगा दिये हैं बैड पर, मैंने और मेरा जो यह बैड है, स्टेडी टेवल बच्चों का हो गया है, बिल्कुल विवस्तित, क्योंकि साफ सुतरे घर में पढ़ाई में भी मन लगता है, और कहीं पर गंदे अरिया में बच्चों को बिठा दीजे, तो इस टाइम पर मैंने थोड़ी से जो मुझे धूल मिटी लगी कि थोड़ा सा गंदा हो रहा है, तो वो भी मैंने साथ के साथ यहां पर साफ कर दिया, जो भी सामान रखा हुआ था, सबको हटा हटा कर यहां पर अच्छे से क्लीन कर दिया है, दोस्तों अगर आपको वीडिय सामाता बोलते हैं, विद्या देवी बोलते हैं, अगर इन पर धूल चड़ रही है, तो फिर कैसे ध्यान लगेगा ना पढ़ाई में, तो पूरा प्रयास रहता है कि साफ करती रहूं, और बिल्कुल भी धूल में टी इंचीजों पर ना चड़ें, तो डस्टिंग मेरी गरम और सब लोगों का डिनर हो जाएगा, तो यहां पर खाने की भी तयारी मैंने टाइम से ही कर ली है, और सारी मेरी जो क्लीनिंग का भी जो इवनिंग का काम है, वो भी हो गया है, तो दोस्तों कुल मिलाकर सारी वीडियो आप इवनिंग की सारे काम, जो मेरा क्लीनिंग क रूटीन है वो आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है आपको कैसा लगा आप क्या रूटीन फॉलो करते हैं ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कीजेगा और शैनल को सब्सक्राइब कीजेगा तो कैसा ही मेरा चलता है आपका कैसा चलता है जरूर बताइएगा